नमस्कार दोस्तों, हम सभी के पास अपनी अपनी Family है और उन Family की केयर करना हमारा परम कर्तव्य है। तो आज मैं इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा कि आपको कुछ ऐसी डिटेल्स हैं जो अपने फैमिलीज के साथ शेयर करना है। आप किसी भी एक मेंबर के साथ शेयर कर सकते हैं, या वो आपका बेटा हो सकता है, बेटी हो सकती है, वो आपके वाइफ या फिर आपके पति हो सकते हैं, या फिर आपके पेरेंट्स हो सकते हैं। लेकिन इन डिटेल्स के बारे में आपके घर वालों को ज़रूर पता होना चाहिए। आप सभी को ना बता करके किसी एक पर्सन को जिस पे आप ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं उनको इस वीडियो में जो भी मैं डिटेल्स बताऊंगा उनको ज़रूर बताइएगा और हर एक डिटेल्स बताइएगा जो भी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। देखिए, कोविड ने हमारे Personal finance, हमारे इन्वेस्टमेंट के तरीके को, हमारे रहने के तरीके को, हमें एक जो फ्यूचर प्लानिंग है उसको देखने के नज़रिए को चेंज किया है। हम लोग कोविड से पहले कभी भी इस तरह की महामारी के लिए नहीं सोच करके अपनी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करते थे। कभी किसी तरह की महामारी आ गई तो फिर हम क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन अब हम अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारे अंदर ये एक दिमाग में रहता है कि अगर इस तरह की महामारी आ गई या फिर इस तरह की इमरजेंसी सिचुएशन आ गई, लॉकडाउन जैसी सिचुएशन आ गई, तो उस समय हमारा finance किस तरह से होगा। जिस जहाँ पे कई लोगों ने अपनी जॉब्स खोई हैं, जहाँ पे कई लोगों ने you know जो एक बड़े ओहदे पर थे वो फिर आकर के घर पे बैठे हुए हैं और उनका जो गुजारा हो रहा है वो बहुत ही बुरी तरीके से हो रहा है। यानी कि जो उनकी पहले की लाइफस्टाइल थी अब उस वो प्रेजेंट लाइफस्टाइल नहीं रही है। तो बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे बदलाव देखने को मिले हैं आफ्टर कोविड। तो ये सारी डिटेल्स आप अपने Family members को बताएंगे तो आप लोगों के ना होने के बाद ये डिटेल्स उनके काम आएंगे। तो दोस्तों, जो सबसे पहली डिटेल आपको अपनी फैमिलीज को बता करके रखनी है वो है इंश्योरेंस एजेंट की डिटेल। आप लोगों ने कई सारे इंश्योरेंस ले रखे होंगे, आपकी हेल्थ इमरजेंसी भी पड़ सकती है, आपके जो भी बिल्स हैं उनको चुकाना पड़ सकता है। आप ऐसी कंडीशन में हो सकते हैं कि आप वो सारी चीज़ें नहीं बता सकते, तो आपके Family member में अगर ये चीज़ें पता होंगी तो आपके इंश्योरेंस एजेंट से डायरेक्टली कॉन्टेक्ट किया जा सकता है। और साथ ही अगर किसी तरह की डिमाइज हो गई, यानी कि जो भी आ, इंश्योरेंस लिया हुआ है अगर उसकी डेथ हो जाती है बाई चांस, तो फिर क्लेम करने के लिए वो पता होना चाहिए कि कहाँ से क्लेम करना है। कई बार क्या होता है कि हमें पता नहीं होता है कि हमारे पापा ने, हमारी मम्मी ने या फिर हमारे पेरेंट्स ने कहाँ कहाँ से इंश्योरेंस ले रखा है, किससे ले रखा है, तो वो क्या होते हैं ना कि अनक्लेम्ड पड़े रह जाते हैं और फिर वो ऐसे धरे के धरे रह जाते हैं और क्लेम भी नहीं हो पाते हैं। तो इससे आपकी Family को पता होगा तो वो जो इंश्योरेंस आपने ले रखा है वो क्लेम किए जा सकेंगे टाइम पे। दूसरी डिटेल है आप लोगों के लिए, वो है फाइनेंशियल एडवाइजर की। आप लोगों के ना होने के बाद फाइनेंशियल एडवाइज़र की ज़रूरत आप लोगों के Family को पड़ेगी। अब हो सकता है कि इंश्योरेंस में क्लेम आपके Family को एक बड़ा अमाउंट मिला हो, तो कई बार क्या होता है ना कि अमाउंट तो मिल गया, आपने अपनी Family को छोड़ करके गया है कि पैसा, हाँ भैया एक करोड़ का आपने टर्म लिया था, आपने इस तरह की पेंशन प्लानिंग करके गई थी कि हमारे ना होने के बाद हमारी Family को इस तरह की पेंशन मिलेगी। लेकिन क्या हो अगर आपके Family member में आपकी वाइफ या फिर आपके हस्बैंड या फिर जो भी आपके नॉमिनी या फिर जिसको भी आप छोड़ करके गए हैं उनको पता ही नहीं हो कि उन पैसों को मैनेज कैसे करना है। एक दो महीने तो ठीक है, पैसे नहीं खर्च होंगे, लेकिन जब पैसों के हाथ लगेंगे तो फिर उनको उड़ने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। तो फाइनेंशियल एडवाइज़र एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको काफ़ी मदद करेगी आपके ना होने के बाद आपके Family members के लिए। नेक्स्ट है चार्टेड अकाउंटेंट। चार्टेड अकाउंटेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि जब भी आप लोग किसी ऐसी स्थिति में होते हैं जहां पे आप लोग एक्टिव ना हो, तो वहां पे आपके Family member को अगर ये पता होता है कि आपका सीए कौन है, तो सीए को हर एक फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में पता होती है कि आपने कहाँ पे इंश्योरेंस लिया हुआ है, आपने कहाँ पे ज़मीनें खरीदी हुई हैं, कहाँ पे आपके ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, कहाँ पे आपके इन्वेस्टमेंट्स जा रहे हैं, तो वो सारी डिटेल्स आपके सीए को पता होती है। क्योंकि at the end of the year, at the end of the financial year वो आपके लिए आपका आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करता है। तो आप उनको सारी डिटेल्स बताते हैं हर ट्रांजैक्शन के बारे में, जिससे कि आप लोगों की टैक्स सेविंग हो सके। तो अगर इनसे छूट भी जाता है तो आपके Family member में अगर कोई उनसे कॉन्टेक्ट करता है, सीए से कॉन्टेक्ट करता है, तो वो सारी डिटेल्स उनको दे सकते हैं और आगे भी उनकी मदद करते रहेंगे कि कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे वो टैक्स भी बचा सकते हैं। नेक्स्ट है स्टॉक ब्रोकर। स्टॉक ब्रोकर अगर आपने कहीं पे इन्वेस्ट करा हुआ है तब इस कंडीशन में आप लोग अपने फैमिली को जरूर बताएं। जैसे कि कई लोग ने Angel Broking के साथ डीमेट अकाउंट खोल रखा होता है, वहां पे कुछ पैसे इन्वेस्ट कर रखे होते हैं, कुछ लोगों ने Zerodha के साथ खोल रखा होता है। अब कई बार क्या होता है ना कि आपने इन्वेस्टमेंट करने के लिए डायरेक्ट स्टॉक में किसी एक पर्टिकुलर डीमेट अकाउंट खोलते हैं ब्रोकर के साथ, फिर म्यूचुअल फंड में आप लोग इन्वेस्ट करते हैं तो कहीं पे और आप लोग खोलते हैं, ग्रो वगैरह के साथ चले जाते हैं या फिर पेटीएम वगैरह के साथ चले जाते हैं। तो इस कंडीशन में आपको अपने Family member को बताना होगा कि हमने कहाँ कहाँ पे डीमेट अकाउंट्स को खोल रखे हैं, कहाँ कहाँ पे आपके इन्वेस्टमेंट्स हैं। अब इसकी एक डिटेल्स भी आप लोग चार्ट चार्टेड अकाउंटेंट को दे सकते हैं कि हाँ ये मेरी डिटेल्स है, अगर मैं किसी तरह की डिमाइज हो जाती है मेरे साथ तो आप मेरे Family member को ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र कर सकते हो। या फिर आप लोग एक एक्सेल सीट बना सकते हो। एक्सेल सीट में आप अपने स्टॉक ब्रोकर की डिटेल, अपने इंश्योरेंस एजेंट की डिटेल, एडवाइज़र की डिटेल, सीए की डिटेल, एड्रेस के साथ, नंबर के साथ, वो सारा कुछ आप लोग लिख करके वहाँ पे उनको दे सकते हो। तो ये भी एक तरीका है जो कि आप लोग रख सकते हो और अपने Family member को प्रोवाइड करा सकते हो। नेक्स्ट की लीगल डॉक्यूमेंट्स। अब ये सारी चीज़ें क्यों ज़रूरी हैं? क्योंकि देखिए अगर किसी तरह की डिमाइज होती हैं तो आपके क्लेम के लिए लीगल डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती हैं। हर जगह पे ज़रूरत पड़ेगी इन लीगल डॉक्यूमेंट्स की, हमेशा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की मांग करी जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड, आपकी बैंक डिटेल्स, बैंक डिटेल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने मल्टीपल सेविंग अकाउंट्स खोल रखे हैं या फिर अलग-अलग जगह आपने अकाउंट्स को पोस्ट ऑफिस में खोल रखा है या फिर आपने कोई बैंक में स्कीम खोल रखी है, मेरे पास खुद डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स अकाउंट्स हैं। तो अब मेरे जो Family member है, अब उनको पता है, जिन जिन पे मैं ट्रस्ट करता हूँ कि मेरे अकाउंट कहाँ कहाँ पे हैं और कितना पैसा उसमें पड़ा हुआ है और उन पैसों को कैसे यूज़ किया जा सकता है, कैसे विड्रॉ किया जा सकता है। तो वो सारी बैंक डिटेल आप अपने Family member को बता सकते हो जिन पे आप ट्रस्ट करते हो, आप अपने से ज़्यादा ट्रस्ट करते हो या फिर जिस भी तरह की आपकी कंडीशन हो। एटीएम और क्रेडिट कार्ड्स के डिटेल, एटीएम और क्रेडिट कार्ड्स भी अपने Family member को जरूर बता करके रखिए कि आपके पास कौन-कौन से एटीएम्स हैं, कौन-कौन से क्रेडिट कार्ड है। आप जब भी ले बस उसकी डिटेल्स हल्के से दे दें, आपको बहुत ज़्यादा उसमें तिगड़म करने की ज़रूरत नहीं है। या फिर आप एक ऐसा कर सकते हो कि आप सारी डिटेल्स को लिख सकते हो एक्सेल सीट में या फिर वर्ड डॉक्यूमेंट में आप लिख सकते हो, या फिर कॉपी पेन पे आप लिख करके आराम से किसी, अ, अलमारी में रख सकते हो, जिससे कि आपके ना होने के बाद वो अगर डॉक्यूमेंट्स को खोजा जाए तो आसानी से उसका पता मिल पाए। एक आराम से आप, अ, एक्सेल सीट में टाइप कर लो या फिर आप खुद से उसको पेन कॉपी पे लिख करके उसको आराम से अपने सेफ में रख दो, जिससे कि आप लोगों के ना होने के बाद अगर डॉक्यूमेंट्स की खोजबीन होती है तो आराम से मिल सके और पता चल सके कि आपकी क्या-क्या डिटेल्स कहाँ-कहाँ पे रखी हुई हैं। पासपोर्ट एंड ड्राइविंग लाइसेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे आप लोगों के बहुत सारे क्लेम इजी हो जाते हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट प्रोसेस से नहीं गुजरना पड़ता है। तो ये कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप लोग एड्रेस के साथ, जगह के साथ कि कहाँ कहाँ पे आपने रखा है। और एटीएम और क्रेडिट कार्ड्स की डिटेल ज़रूरी है इसलिए क्योंकि यहाँ पे अगर ये चालू रहता है, अगर किसी को मिल जाता है और अगर उसका, अ, गलत उपयोग होता है तो क्रेडिट कार्ड में आपको पता ही है कि ऑलरेडी आपके पैसे वहाँ पे एक लोन अमाउंट होता है और एटीएम कार्ड में आपके सेविंग अकाउंट में पैसे पड़े होते हैं। किसी ने भी पासवर्ड फाइंड कर लिया, पिन फाइंड कर लिया, तो फिर आप लोगों के Family पे एक अलग तरीके की चपत पड़ेगी। तो आप इसको क्या कर सकते हो कि तुरंत कैंसिल करवा सकते हो, यानी कि आपके Family member जो भी होंगे इसको कैंसिल करवाएंगे, जब भी आपके बैंक डिटेल में जो भी क्लेम होगा तो वो सारा कुछ उस समय कैंसिल हो जाएगा। तो ये चीज़ें आप लोगों को जरूर अपने Family member को बता करके रखनी है। तो मैंने जो जो भी चीज़ें आपको बताई हैं उनकी आप एक बार लिस्ट बना लीजिए, एक बार और पीछे वीडियो में जाइए अगर आप लोगों को लगता है कि एक बार और देखने की ज़रूरत है तो, और उन सभी के बारे में आप जो भी आप लोगों के क्लोज वन हो उसको आप बता सकते हैं। बाकी आप लोगों को क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या ये सारी चीज़ें किसी को बतानी चाहिए या फिर नहीं बतानी चाहिए। नीचे अगर कमेंट करते हैं तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए कुछ हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करके दूसरों के साथ शेयर करें, और अगर आप लोग इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली हर एक वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप लोगों तक आ सकेंगे। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।